शायद ही किसी ने सोचा होगा कि पाकिस्तान को अपनी जमीन पर बांग्लादेश जैसी कमजोर टीम के सामने टेस्ट मैच में संघर्ष करना पड़ेगा। सिर्फ एक मैच ही नहीं बल्कि पूरी सीरीज में वो फिसड्डी साबित होगी। उसमें भी बांग्लादेश के तेज गेंदबाज पाकिस्तान पर भारी पड़ेंगे, जबकि अपने तेज गेंदबाजों के लिए मशहूर पाकिस्तान इस मोर्चे पर भी मात खा जाएगा। कुछ ऐसा ही हुआ है रावलपिंडी में चल रहे दूसरे टेस्ट मैच में, जहां मुकाबले के चौथे दिन बांग्लादेशी तेज गेंदबाजों ने पाकिस्तान को सिर्फ 172 रनों पर ढेर कर दिया और कुछ ऐसा किया जो उसके Cricket इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ था। इसमें भी 21 साल के ऐसे बॉलर ने अहम भूमिका निभाई जिसने 3 साल पहले ही Cricket खेलना शुरू किया था। Rawalpindi Test मैच के चौथे दिन पाकिस्तानी टीम दूसरी पारी में बड़े स्कोर की उम्मीद के साथ मैदान पर उतरी थी ताकि वो बांग्लादेश के सामने एक बड़ा टारगेट रखते हुए जीतने की उम्मीदों को बरकरार रखे। हुआ बिल्कुल इसका उल्टा। दिन के पहले सेशन से ही बांग्लादेश के तेज गेंदबाज हावी हो गए और उन्होंने पाकिस्तान के दिग्गज बल्लेबाजों को एक एक कर पवेलियन लौटाना शुरू कर दिया। पाकिस्तान के सभी 10 विकेट सिर्फ बांग्लादेशी तेज गेंदबाजों ने ही लिए। इसी तरह पहली बार टेस्ट Cricket में बांग्लादेश के तेज गेंदबाजों ने यह उपलब्धि हासिल की। पाकिस्तान का यह हाल करने में अहम भूमिका निभाई तेज गेंदबाज हसन महमूद ने, जिन्होंने सबसे ज्यादा 5 विकेट अपने नाम किए। लेकिन चर्चा का विषय बने बाएं हाथ के पेसर nahid rana. सिर्फ 21 साल के इस तेज गेंदबाज ने अपनी तूफानी रफ्तार से पाकिस्तानी बल्लेबाजों को चौंका दिया। करीब 6 फुट 3 इंच लंबे इस गेंदबाज ने लगातार 140 से 150 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से बॉलिंग करते हुए पाकिस्तान को परेशान किया। पहली पारी में उन्होंने सिर्फ एक विकेट लिया था, लेकिन दूसरी पारी में उन्होंने पाकिस्तान की कमर तोड़ दी। चौथे दिन दूसरी पारी में नाहिद ने लगातार 3 ओवरों में पाकिस्तानी कप्तान Shan Masood, स्टार बल्लेबाज बाबर आजम और उपकप्तान सऊद शकील के विकेट हासिल किए। इसका असर यह हुआ कि एक वक्त 62 रन पर 3 विकेट गंवाने वाली पाकिस्तानी टीम का स्कोर 17वें से 21वें ओवर के बीच ही 6 विकेट पर 81 रन हो गया। nahid rana ने कुछ देर में अबरार अहमद को भी आउट कर अपना चौथा विकेट भी हासिल कर लिया। उसके अलावा पेसर तस्कीन अहमद ने भी एक विकेट झटका। नाहिद के इस प्रदर्शन में सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाली बात यह है कि उन्होंने सिर्फ 3 साल पहले ही Cricket खेलना शुरू किया था। वो स्थानीय स्तर पर Cricket खेलते थे, लेकिन 18 साल की उम्र में उन्होंने सही मायनों में बतौर क्रिकेटर अपना जीवन शुरू किया। उन्हें अंडर 19 Cricket खेलने का मौका भी नहीं मिला। फिर 19 साल की उम्र में उन्होंने फर्स्ट क्लास डेब्यू किया और अगले ही सीजन में नेशनल Cricket लीग में 32 विकेट लेकर तहलका मचा दिया। आखिरकार इसी साल श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट सीरीज से उन्होंने अपना डेब्यू किया और 5 विकेट हासिल किए थे। लेकिन कोई नहीं जानता था कि एक दिन ये छोटी सी उम्र का गेंदबाज पाकिस्तान को उसी के घर में दहला कर रख देगा।